Hello friends, welcome to my channel civil engineering chapter wise. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ रोड पेवमेंट्स का लास्ट पार्ट। ये हमारा लेक्चर नंबर फोर्टीन। ओके, अभी तक हम ये सब टॉपिक को कवर कर चुके हैं। इसमें रोड पेवमेंट्स हैं, फ्लेक्सिबल Rigid pavement का डिफरेंस है, सॉइल स्टेबलाइजेशन है, types of base course, types of surfacing, इन सभी टॉपिक्स को हम कवर कर चुके हैं। ये हमारा लास्ट पार्ट, इसमें हम कवर करेंगे Rigid pavements को अच्छे से कवर। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। Rigid pavement क्या होती है? ये हमारी सीमेंट कंक्रीट की पेवमेंट होती है। इसमें बिटुमिन का यूज़ हम नहीं करते। ठीक है, ये देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ये ब्लैक सरफेस नहीं है, ब्लैक टॉप इसका नहीं है। इससे पता लगता है इसमें बिटुमिन का यूज़ नहीं हुआ है। ठीक है, इसमें सीमेंट कंक्रीट का यूज़ हुआ है। ठीक है, आइए देखते हैं इसमें क्या होता है फ़ायदा। एडवांटेजेस यानी कि फ़ायदे ऑफ Rigid pavement क्या होते हैं। It provide a good riding surface. Life of cement concrete pavement is more than thirty to fifty, thirty to forty years. ठीक है, तीस से चालीस साल की इसकी लाइफ सर्कल है और राइडिंग सरफेस अच्छा प्रोवाइड करता है। मेंटेनेंस कॉस्ट इसकी काफ़ी कम है। The vehicle operation cost is minimum, यानी इसका व्हीकल ऑपरेशन का क्या मतलब है, वहाँ पे जो ट्रैवल करने वाले व्हीकल हैं, अगर रोड वहाँ पे अच्छा होता है तो उसमें व्हीकल में भी अच्छा उसका इम्पैक्ट होता है, उसकी सर्विस कम होती है, उसमें टूट फूट कम होती है। अगर रोड ख़राब होता है तो पूरा का पूरा व्हीकल भी डैमेज होता रहता है, तो वो इसमें कहने की बात है। ठीक है, व्हीकल ऑपरेशन कॉस्ट भी काफ़ी कम होता है। It provide high night visibility, रात को जो ग्रे कलर का सरफेस होता है वो काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी प्रोवाइड करता है as compare to black top. ठीक है, डिसएडवांटेज, नुकसान इसके क्या है। Initial cost of construction is very high, जैसा कि ऑब्वियस सी बात है, इसमें इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा होती है। स्किल्ड पर्सन ज़रूरी होता है इसमें कंस्ट्रक्शन में। कंस्ट्रक्शन टाइम रिक्वायर मोर, क्योंकि इसमें क्यूरिंग करनी पड़ती है, हमें तराई करनी होती है, तो इसमें कंस्ट्रक्शन का टाइम ज़्यादा लगता है। It takes more time to open after construction, जैसा कि अभी बताया है, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने के बाद भी इसको हम क्यूरिंग करते हैं और उसको ट्रैफिक के लिए ओपन करने में ज़्यादा टाइम लगता है। ठीक है, underground cables, sewers can not be laid after construction of the pavement. Pavement के बनने के बाद इसके नीचे हम अंडरग्राउंड केबल्स को और सीवर्स को कंस्ट्रक्ट नहीं कर पाते। अगर करना होता तो पूरी पूरी पेमेंट को हमें तोड़ना पड़ता है। ठीक है, ये देखिए Rigid pavements कैसी होती है, ये होती है हमारी Rigid pavement. इसमें कंपोनेंट्स हम बता देते हैं। ये जो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जॉइंट होता है इसको हम पार्ट्स में बनाते हैं, ठीक है। पार्ट्स में बनाने का इसका रीज़न, मेन रीज़न आगे मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि इसमें स्ट्रेसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ये फ्लेक्सिबल नहीं होती, रिजिड होती है। तो अगर Rigid pavement पे एक जगह पे अगर स्ट्रेस आता है तो जल्दी क्रैक होने के उसमें चांसेस होते हैं, ठीक है। तो क्रैक से बचाने के लिए इसमें हम काफ़ी सारे पार्ट्स में इसको कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है। ये देखिए सबसे नीचे हमारी जो कोर्स है सबग्रेड, उसके ऊपर ये हमारी बेस कोर्स, बेस कोर्स के ऊपर ये लेयर आती है हमारी कंक्रीट की, जिसकी थिकनेस ये है, यहाँ पे बताई गई है। कंक्रीट मटेरियल यहाँ पे ये डाली गई कंक्रीट मटेरियल, और डबल बार ये अभी बताता हूँ मैं आपको। सरफेस टेक्सचर ये है, ये जो जॉइंट्स हैं लोअर रोड लेंथ के ट्रांसवर्स डायरेक्शन में, इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स जॉइंट, ठीक है। और ये रोड लेंथ के पैरेलल जो जॉइंट है इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स, ठीक है। अब जो ट्रांसवर्स हमारे जॉइंट्स हैं इनको एक दूसरे से जोड़े रखने के लिए बीच में हम एक बार को यूज़ करते हैं। इसमें काफ़ी सारी बार्स होते हैं, छोटे-छोटे आयरन बार्स होती हैं, उनको बोलते हैं डबल बार, ठीक है। और जो लॉन्गिट्यूडनल हमारी जॉइंट है इसको एक दूसरे के साथ जोड़े रखने के लिए जो हम बार का यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं टाई बार, ठीक है, टाई बार। आगे देखेंगे इसको एक एक करके हम अच्छे से समझते हैं। मटेरियल, Rigid pavement के कंस्ट्रक्शन में मटेरियल हमारे आपको पता ही है, सीमेंट, कोर्स एग्रीगेट और फाइन एग्रीगेट। इसको जब हम पानी के साथ मिक्स करते हैं तो हमारा बनता है पीसीसी, यानी कि प्लेन सीमेंट कंक्रीट, ठीक है। और इसमें जब हम स्टील बार्स का यूज़ करते हैं तो वो हो जाता है हमारा आरसीसी, रेनफोर्स्ड सीमेंट कंक्रीट, ठीक है। तो रोड हमारा जब पीसीसी पे बनता है तो only cement, aggregate, fine aggregate और वाटर। अगर आरसीसी में रोड हमारा कंस्ट्रक्शन है तो उसके साथ ही हम ऐड कर देते हैं steel wires, steel fabric etcetera, ठीक है। सीमेंट, सीमेंट इसमें क्या यूज़ होती है, ओपीसी, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट, वहाँ पे हम मोस्टली यूज़ करते हैं, जो कि स्पेसिफाई की गई है I S 269 में, ठीक है। रैपिड हार्डनिंग सीमेंट को भी हम यूज़ करते हैं जब कभी अर्जेंट हमें काम कंप्लीशन की ज़रूरत होती है, अर्जेंसी होती है, हमें जल्दी काम कंप्लीट करना है, वहाँ पे ट्रैफिक को ओपन करवाना है, तो वहाँ पे हम रैपिड हार्डनिंग का सीमेंट का भी यूज़ करते हैं, ठीक है। कोर्स एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट वहाँ पे हम यूज़ करते हैं जो कि स्पेसिफाई किया गया as per I S three eight three के अकॉर्डिंग, ठीक है। जो एग्रीगेट हम यूज़ करेंगे वो क्लीन होगा, हार्ड होगा, free from harmful materials like iron, coal, mica, clay etcetera, इन सभी से वो फ्री होगा। और मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट जो हम यूज़ करेंगे वो होगा one fourth of the thickness of slab, ठीक है। एक चौथाई जो हमारी थिकनेस है उसका, उसका हम मैक्सिमम साइज हम यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमारी थिकनेस होगी रोड की वो होगी 150, तो उसमें हम जो मैक्सिमम साइज एग्रीगेट का यूज़ करेंगे वो होगा 40 एम एम, ठीक है। अब उसमें जो physical requirements of coarse aggregate, coarse aggregates कैसा होगा हमारा, लॉस एंजल्स एब्रेशन टेस्ट की वैल्यू उसमें 16% मैक्सिमम होगी, ठीक है, इससे ज़्यादा हम उसमें यूज़ नहीं करेंगे। एग्रीगेट इम्पैक्ट टेस्ट जो होगा उसमें उसके अकॉर्डिंग इसकी वैल्यू 30 से ज़्यादा नहीं होगी। एग्रीगेट क्रशिंग वैल्यू उसकी 30% से ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। Grading of coarse aggregate, grading इसमें दी है, जो 50 एम एम की सीव है उस पर ये 100% पास कर देना चाहिए, यानी कि जो हमारा एग्रीगेट का साइज होगा वो 50 एम एम से छोटा ही होगा, ठीक है। 38 जो हमारी सीव साइज है उस पर ये 65 टू 95% पास कर जाएगा, यानी कि 5% उस पर रिटेन कर जाएगा। फिर है 25.4 जो हमारी सीव है उस पर 50 टू 80% पास कर जाएगा। ऐसे ही ये ग्रेडिंग हमारी फॉलो करती है, ठीक है। 4.22 जो हमारी सीव साइज है उस पर ये 0 से 5% ही पार कर पाएगा, ठीक है। तो ये इसमें ग्रेडिंग भी गिवन है। अब आती है कंस्ट्रक्शन स्टेप्स। कंस्ट्रक्शन स्टेप्स आपको पता है, फर्स्ट है प्रिपरेशन ऑफ सबग्रेड और सब बेस। जो हमारी वियरिंग कोर्स है उसके नीचे का जो हमारा सरफेस है सब बेस, उसको हम कैसे प्रिपेयर करते हैं। Foundation layer should be graded, compacted to obtain smooth hard surface. Okay, जो फाउंडेशन लेयर है उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट किया जाता है ताकि एक जो हमारा सरफेस है वो स्मूथ हमें मिल सके, ठीक है। उसमें कोई भी सॉफ्ट स्पॉट नहीं होने चाहिए, ठीक है। प्रॉपरली ड्रेन्ड होना चाहिए, ठीक है। और जो रोड का हमारा एग्जिस्ट, जो हमारा विड्थ होगी उससे लगभग 30 सेंटीमीटर दोनों तरफ एक्सटेंडेड होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> इतना वो 30 centimetre left side, 30 centimetre right side, दोनों तरफ इतना इतना उसको हम एक्सटेंशन लेके चलते हैं। उसके बाद उसके ऊपर हम कंक्रीट का जो लेयर है उसको डालते हैं। फिर उसके बाद आती है और जो सरफेस है उसको हम मोइस्ट रखते हैं, गीला करके रखते हैं। फिर उसके बाद है फिक्सिंग ऑफ फोम वर्क। जो फोम वर्क है उसको हम उसके बाद उसमें फिक्स करते हैं। फोम वर्क क्या होते हैं, ये लकड़ी के या फिर आयरन की हमारी जो सीटिंग होती है, ये देखिए ये लकड़ी के हमारे प्लैंक्स हैं लगे हुए हैं, ये इसका फोम वर्क होता है। आरसीसी और पीसीसी दोनों के लिए इसमें फोम वर्क का काम ये करते हैं, ठीक है। ये देखिए इसमें कंक्रीट को स्प्रेड किया जा रहा है और साथ ही साथ ये फोम वर्क इसको गाइड करेगा, इसको फैलने से रोकेगा, ठीक है। ये देखिए ये लेबर इस पर अच्छे से फैला रहे हैं कंक्रीट को। अब है placing of reinforcement. Foam work के बाद उसमें अगर रेनफोर्समेंट की ज़रूरत है तो उसको हम प्लेस करते हैं, ठीक है। प्लेस करने के बाद उस पर आते हैं mixing and laying of concrete. जो मिक्सिंग करते हैं, मिक्सिंग कहाँ पे किया जाता है, जो बैच मिक्स प्लांट होते हैं या फिर हमारे जो hand operated manually operated mixer होते हैं उनके थ्रू हम कंक्रीट को इसको मिक्स करते हैं। Material are mixed through concrete mixer of adequate capacity, ठीक है। जो कैपेसिटी की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग है उसको हम लेते हैं और उसमें अच्छे से मिक्स करते हैं। Aggregate cement are first introduce into the mixer and water is added within 15 minutes of dry mixing, ठीक है। पहले उसमें सीमेंट और एग्रीगेट को अच्छे से मिक्स किया जाता है 15 मिनट के लिए, फिर उसमें हम पानी ऐड करते हैं, ठीक है। पानी ऐड करने के बाद उसके हम मिक्स करते हैं लगभग वन इंटू वन पॉइंट फाइव, ठीक है, यानी कि डेढ़ मिनट के अराउंड हम उसमें पानी को मिलाते हैं। मिलाने के बाद उसको हम जो बोरोवेल्स होते हैं उसके थ्रू उसमें डंप करते हैं और जहाँ पे प्लेसिंग की साइट है वहाँ पे इसको डंप करते हैं, ठीक है। अच्छे से इसको स्प्रेड किया जाता है, यूनिफॉर्मली स्प्रेड किया जाता है। During placing concrete should not be dropped from height of nineteen hundred sorry nine hundred M M, नौ सौ एम एम की हाइट से ज़्यादा की हाइट से हमें उस कंक्रीट को वहाँ पे नहीं गिराना होता है, ठीक है। और should be spread within twenty minutes of from the time of discharge of the mixer. Mixer के डिस्चार्ज करने के बाद उसके 20 मिनट्स के अंदर अंदर उसको हम अच्छे से फैलाना हमारा काम होता है, नहीं तो वो हार्ड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।
ये देखिए प्लेसिंग करने के बाद वहाँ पे आता है नीडल वाइब्रेटर और स्क्रीड वाइब्रेटर। वाइब्रेशन का काम होता है, वाइब्रेशन का काम इसमें क्या होता है, कॉम्पैक्शन का, ठीक है। ये इसमें जितने भी वॉइड्स होंगे उनको कम कर देगा और जितने भी एयर बबल्स होंगे उनको बाहर निकाल देगा। ये है स्क्रीड वाइब्रेटर, आप फिगर में देख सकते हैं। ये है नीडल वाइब्रेटर, इसको आप देख सकते हैं। इसके थ्रू हम वहाँ पे अच्छे से वाइब्रेशन स्टार्ट करते हैं। ये इसमें फोम वर्क लकड़ी का, ठीक है। आइए अब, और उसके बाद जो ऑपरेशन होता है वो होता है फ्लोटिंग का, जो फिनिशिंग के काम होते हैं। हैंड फ्लोटर, ये देखिए इस सरफेस को फ्लोटिंग की जा रही है, इसके सरफेस को फिनिशिंग दी जा रही है। और ये है पावर फ्लोटर, इसमें मैकेनिकल जो हमारी मोटर है उसका यूज़ करते हैं और उसको अच्छे से फिनिशिंग दी जा रही है, ठीक है। कॉम्पैक्शन एंड फिनिशिंग, जैसा कि अभी हमने फिगर में देखा है, कॉम्पैक्शन किया जाता है वाइब्रेटिंग जो हमारे इक्विपमेंट्स हैं उनके थ्रू, और फिनिशिंग नंबर ऑफ ऑपरेशन जिसमें फ्लोटिंग होता है, स्ट्रेट एजिंग होता है, ब्रूमिंग होता है, ठीक है। फ्लोटिंग के बाद इसमें फ्लोटिंग का काम क्या होता है, smoothening and compaction of the concrete by means of longitudinal float, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल फ्लोट होते हैं और पावर फ्लोट भी मैंने अभी दिखाया है, तो उनके थ्रू हम उसमें अच्छे से फ्लोटिंग करते हैं, ठीक है। After that broom is pulled gently over the surface. Broom जो वहाँ पे झाड़ू होती है, झाड़ू से उस पर हम अच्छे से उस पर मार्किंग करते हैं। ये देखिए, ये है ब्रूमिंग। ब्रूमिंग क्या है, कंक्रीट जो सरफेस है, फिनिश्ड सरफेस, इसके ऊपर झाड़ू से हम लाइनिंग कर रहे हैं, जो कि ट्रांसवर्स डायरेक्शन है रोड की लेंथ के लेंथ वाइज, ठीक है। ये देखिए ड्राई होने के बाद ये लाइनिंग ऐसे दिखाई देंगी, जो कि अच्छा एक स्किड रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगी हमारी सरफेस पे, ठीक है, जिससे जो ट्रैवलिंग व्हीकल है उनको आसानी से वहाँ पे ट्रैवलिंग होगी। अगर ये प्रोवाइड ना की जाए तो यहाँ पे ये जो सरफेस है ये स्लिपरी हो जाएगा, स्लिप करेंगे हमारे व्हीकल्स, ठीक है। तो ये प्रोवाइड कराना भी ज़रूरी होता है ब्रूमिंग, ठीक है। ब्रूमिंग के बाद नेक्स्ट स्टेप आता है हमारा curing. After finishing the surface is immediately covered to the wet cotton और जूट मैट। जूट के मैट से या फिर वेट जो कॉटन क्लॉथ है उनसे अच्छे से उसको कवर किया जाता है। शुरुआत के 24 घंटे फुल्ली वेट कंडीशन में उसको बोलते हैं इनिशियली क्यूरिंग, ठीक है। फाइनल क्यूरिंग हम करते हैं पॉन्डिंग के थ्रू। पॉन्डिंग और इनिशियल क्यूरिंग क्या होती है ये भी दिखाते हैं। और उसके बाद जो 28 डेज तक उसको ओपन नहीं किया जाता है, उसको अच्छे से क्यूरिंग किया जाता है। उसके बाद हम उसको ओपन कर देते हैं ट्रैफिक के लिए। अगर आपका रोड किसी भी स्टिप एरिया में है, कहीं पे जहाँ पे असेंडिंग ग्रेडियंट है या फिर डिसेंडिंग ग्रेडियंट है, वहाँ पे हम रोड बना रहे हैं, ढलान वाले एरिया पे रोड बना रहे हैं, तो वहाँ पे पानी तो हमारा रुकता नहीं है, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, इम्परवियस मेम्ब्रेन क्यूरिंग, उसका हम यूज़ करते हैं। इम्परवियस मेम्ब्रेन क्यूरिंग का क्या मतलब है, वहाँ पे एक जो एक स्पेशल टाइप का हम क्लोथ वहाँ पे उसके ऊपर अप्लाई करते हैं, उसको अच्छे से गीला कर देते हैं। वो काफ़ी लंबे समय समय के लिए उसको गीला करके रखता है और वहाँ पे क्यूरिंग करता रहता है, ठीक है। ये देखिए इस फिगर में आप देख सकते हैं इस पूरे रोड पे जूट के मैट्स को अच्छे से स्प्रेड किया गया है और उसको अच्छे से गीला किया गया है। ये है हमारी इनिशियल क्यूरिंग, ठीक है। इसके बाद कुछ टाइम के लिए हम यहाँ पे छोटे-छोटे पॉन्ड्स बना देते हैं। ये देखिए मिट्टी से हमने चारों तरफ इसको कवर कर दिया है और छोटे-छोटे पॉन्ड्स इसमें बना के इसमें पानी भर दिया है। इसको बोलते हैं पॉन्डिंग, ठीक है। पानी भरने से इसके क्या होगा, काफ़ी लंबे टाइम के लिए यहाँ पे क्यूरिंग अपने आप होती रहेगी, ठीक है। अब आता है joints in concrete pavement. Joints मैंने स्टार्टिंग में भी दिखाया था, longitudinal joints and transverse joint. तो इनका काम क्या होता है, जब भी आप देखेंगे गर्मी के टाइम पे कंक्रीट सरफेस है वो एक्सपेंड होता है, वो फैलने की कोशिश करता है, और सर्दी में कंक्रीट सरफेस जो होगा वो श्रिंक करता है, सिकुड़ता है, ठीक है। तो इसकी वजह से उसमें क्रैक्स आते हैं, ठीक है। अगर वहाँ पे हम जॉइंट्स प्रोवाइड ना करवाएँ तो वो फैलेगा, और उसको अगर फैलने के लिए प्रॉपर स्पेस ना मिले तो उसमें क्रैक्स आ जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही सर्दी में अगर वो सिकुड़ेगा और उसको स्पेस ना मिले तो भी उसमें क्रैक्स आ जाएंगे। तो ऐसे टाइम पे उसमें हम जॉइंट्स प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। तो इसके फ़ायदे क्या होते हैं, जॉइंट्स का use to permit expansion and contraction. Concrete surface में एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करवाता है, जो कि टेम्परेचर का एक्शन होता है, ठीक है। Wrapping stress and curing stress. Wrapping stress क्या होता है आपको आगे मैं बताऊंगा, वैसे ब्रीफ अभी बता देता हूँ। देखिए कंक्रीट की जो स्लैब है उसकी थिकनेस काफ़ी होती है। अब ऊपर सनलाइट है, ऊपर से धूप आ रही है, ठीक है, और ऊपर का सरफेस ज़्यादा गर्म हो जाता है, और कंक्रीट की जो स्लैब है उसका नीचे का जो हमारा सरफेस होगा वो ठंडा होता है। तो ऊपर का सरफेस क्या करता है, वो फैलता है, और नीचे का सरफेस ठंडा रहता है, वो सिकुड़ने की कोशिश करता है। इससे हमारा जो कंक्रीट की जो स्लैब है वो बेंड हो जाती है, ठीक है, बेंड होने की कोशिश करती है, कप शेप में ये बेंड हो सकती है। तो इस टाइप के स्ट्रेसेस को बोलते हैं wrapping stresses. Okay, to prevent irregular longitudinal cracks, जो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जो क्रैक्स आते हैं उसको भी प्रिवेंट करता है। To allow break in the construction at the end of each day work. ऐसा तो हम नहीं कर सकते कि एक ही दिन में पूरा कंस्ट्रक्शन हम कंप्लीट कर दें, तो हर एक दिन के एंड में जो हमारा काम कंप्लीट हुआ है तो वहाँ पे हमें एक कंस्ट्रक्शन जॉइंट देना होता है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट डे पे आएंगे और वहीं से काम स्टार्ट करेंगे। तो उसके बीच में जो जॉइंट आता है उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्शन जॉइंट। तो वहाँ पर भी जो जॉइंट आएगा उसका भी हम इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ जॉइंट, दो टाइप के जॉइंट्स हैं, लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स और ट्रांसवर्स। लॉन्गिट्यूडनल क्या होते हैं, जो पैरेलल to the centre line. Centre line के पैरेलल होते हैं वो लॉन्गिट्यूडनल, और राइट एंगल जो बनाते हैं ट्रांसवर्स डायरेक्शन में वो ट्रांसवर्स जॉइंट, ठीक है। ये देखिए, ये है रोड टॉप व्यू है। ये जो हमारा जॉइंट है लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स है, और इसको एक दूसरे के साथ टाई अप रखने के लिए इसको बोलते हैं टाई बार। टाई बार का हम यूज़ करते हैं, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स में टाई बार और ट्रांसवर्स जॉइंट में डबल बार, ठीक है, डबल बार। ये हमारे ट्रांसवर्स जॉइंट, इसका आप सेक्शन भी देख सकते हैं, साइड व्यू, डबल बार ऐसे इसमें इंसर्ट की जाती है, ठीक है। अब है ट्रांसवर्स जॉइंट जो हमारे होते हैं वो कुछ अलग अलग टाइप में होते हैं, जैसे expansion joint, contraction joint, wrapping joint, construction joint, ठीक है। इन सबको एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। और requirement of a good joint, अच्छे जॉइंट की खासियत क्या होनी चाहिए? The joint should not allow infiltration of water, अपने अंदर से पानी को पार ना करने दे, ठीक है। जो ग्रिट है उसको, जो स्टोन है ग्रिट है उसको वहाँ से निकलने ना दे, ठीक है। The joint should move freely, और जो जॉइंट है अच्छे से मूव कर सके, ठीक है। The joint should not protrude out the general level of the slab, जो जॉइंट है वो अपने जनरल लेवल से बाहर ना निकल जाए, ठीक है। कई बार होता है एक स्लैब हमारी नीचे दबी रह जाती है और एक स्लैब ऊपर उठ जाती है, तो ये भी केस उसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आता है एक्सपेंशन जॉइंट। फर्स्ट हमारा है एक्सपेंशन जॉइंट। ये अलाउ करता है जब हमारा टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो जो स्लैब है वो एक्सपेंड करती है, ठीक है। Allow the expansion of slab due to rise in temperature, ठीक है। Expansion joint also permit contraction of slab, contraction को भी परमिट करता है। गैप उसके बीच में कितना होता है, 20 M M to 25 M M, ठीक है। डबल बार उसमें हम यूज़ करते हैं, ठीक है। One end of dowel bar is embedded effectively in one slab and other end is kept free to allow expansion. अगर दोनों तरफ से हम फिक्स कर देंगे तो उसमें तो कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए हम एक तरफ से उसको फिक्स करते हैं और एक तरफ से उसमें फ्री रखते हैं ताकि वो एक्सपेंड कर सके और कॉन्ट्रैक्ट कर सके, ठीक है। The bars are 20 to 30 M M in diameter, 20 से 30 एम एम का उसका डायमीटर होता है और लेंथ में होता है 400 टू 700 एम एम इन लेंथ, ठीक है। 400 से 700 एम एम की लेंथ में होता है, लंबा होता है। These bars are provided at an interval of 300 M M और 300 एम एम की डिस्टेंस पे हम इसको लगाते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये होते हैं dowel bars. फिगर में आप देख सकते हैं डोवल्स बार, डोवल बार्स ये यहाँ पे लगाए गए हैं। और इसमें आप देखिए फिगर में एक तरफ से इसको अच्छे से इंसर्ट किया गया है, फिक्स किया गया है और दूसरी तरफ से इसको हम फ्री करके रखते हैं।
ये देखिए यहाँ पे ये फिक्स है और यहाँ से ये फ्री है, ठीक है। ये एक्सपेंड कर सकता है और कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। ये जो आपकी प्लेट ये स्लैब है ये इधर भी जा सकती है और इधर भी जा सकती है कुछ अमाउंट तक, ठीक है। बाद में ये वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगी, एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन इसमें इजीली हो सकता है, ठीक है। और स्लैब थिकनेस अगर 100 की है पीसीसी के केस में तो उसमें मैक्सिमम स्पेसिंग जो एक्सपेंशन जॉइंट की है वो 27 मीटर की होगी, ठीक है। 130 मीटर की अगर स्लैब की थिकनेस है पीसीसी की तो 27 मीटर की उसमें मैक्सिमम स्पेसिंग हम दे सकते हैं, ठीक है। यानी कि एक जॉइंट और दूसरे जॉइंट एक्सपेंशन जॉइंट के बीच में जो मैक्सिमम स्पेसिंग होगी 27 मीटर की होगी। और अगर स्लैब की थिकनेस 200 mm की है तो वहाँ पे 37 मीटर्स की हम स्पेसिंग दे सकते हैं, ठीक है। अगर आरसीसी की बात करें तो 100 mm की जब थिकनेस है, 150 की थिकनेस है और 200 की थिकनेस है, तो उसमें जो रेनफोर्समेंट हम यूज़ करते हैं वो करते हैं 2.7 kg पर क्यूबिक पर स्क्वायर मीटर, 3.8 kg पर स्क्वायर मीटर एंड 5.5 kg पर स्क्वायर मीटर। ये था हमारा रेनफोर्समेंट जब हम उसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। और जो स्पेसिंग होगी, मैक्सिमम स्पेसिंग हमारे जॉइंट की वो होगी 12.5 मीटर जब 100 mm की थिकनेस है, 25 मीटर्स जब 150 की हमारी थिकनेस है और 37 मीटर जब 200 की हमारी थिकनेस है, ठीक है। अब आता है कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट क्या होता है? ये सिमिलर ही होता है हमारा एक्सपेंशन जॉइंट के। इसमें हम डबल बार का यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है हम करें और डिज़ाइन करेंगे तो इसमें डबल बार की ज़रूरत हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है, ठीक है। The joints are provided to receive tension development in concrete due to contraction, ठीक है। Contraction joints are spaced closer than the expansion joint. इसमें स्पेसिंग होती है वो काफ़ी कम होती है, ठीक है। ये देखिए आप फिगर में देख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी आपका डबल बार नहीं है, इसमें डबल बार इसमें गिवन है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट।
ये देखिए spacing of contraction joint, contraction joint में स्पेसिंग अगर एग्रीगेट हमारा ग्रेनाइट है तो 7.5, लाइमस्टोन का एग्रीगेट हम उसमें यूज़ कर रहे हैं तो 7.5, सिलिसियस यानी कि सिलिका कंटेंट ज़्यादा है अगर हमारे एग्रीगेट में तो 4.5, कैलकेरियस कैल्शियम उसमें ज़्यादा है तो 7.5 और स्लैग का है अगर तो 4.5। ये है maximum spacing of contraction joint, ठीक है। अब आता है रैपिंग जॉइंट। रैपिंग जॉइंट क्या होता है ये आप यहाँ पे देखिए, इस फिगर से आप समझ जाएंगे। ये है नॉर्मल कंडीशन में कंक्रीट, ठीक है। ये है जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है दिन के टाइम में, higher temperature at the mid day, ठीक है। ऊपर का टेम्परेचर हमारा ज़्यादा हो जाएगा कंक्रीट सरफेस का और नीचे का टेम्परेचर हमारा कम हो जाएगा। ऊपर का जो हमारा सरफेस होगा वो फैलने की कोशिश करता है और नीचे का सरफेस होगा वो सिकुड़ने की कोशिश करता है, ठीक है। तो इसकी वजह से ये हमारा बैंड हो जाता है ऐसे। और ऐसे ही जब ऊपर का टेम्परेचर, जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है वो ठंडा हो जाएगा तो ये सिकुड़ने की कोशिश करेगा और नीचे का टेम्परेचर हमारा ज़्यादा हो जाता है, ज़्यादा तो नहीं होगा but as compare to upper ये थोड़ा सा ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये ऊपर की तरफ बेंड हो जाएगा। तो इसकी वजह से जो स्ट्रेसेस आते हैं ये रैपिंग स्ट्रेसेस होते हैं, इसको कम किया जाता है। ये है tongue and groove wrapping joints की वजह से। ये देखिए ये टंग की शेप की है और इधर ग्रूव कंस्ट्रक्ट किया जाता है और इसके बीच में डबल बार को हम इंसर्ट करते हैं। तो ये काम आता है हमारा जब रैपिंग स्ट्रेस को हमें एलिमिनेट करना होता है, ठीक है। फिर आता है कंस्ट्रक्शन जॉइंट। कंस्ट्रक्शन जॉइंट क्या होते हैं, जब एक दिन का काम कंप्लीट होता है और वहाँ पे हमें जब कंक्रीट को छोड़ना होता है और आगे दिन अगले दिन से कंक्रीट को कंटिन्यू करना होता है तो वहाँ पे हमें एक कंस्ट्रक्शन जॉइंट देना होता है। ये केस होता है हर एक लेवल पे जो बिल्डिंग बनती है, कोई भी रिटेनिंग वॉल बनती है, रोड बनता है, तो सभी में कंस्ट्रक्शन जॉइंट हमें प्रोवाइड करने होते हैं, ठीक है। ये वही है, these are the provide as transverse at the end of each day work, ठीक है। हर एक दिन के एंड में इसको प्रोवाइड किया जाता है। Except for emergency stop, construction joint should be located at a regular place of expansion and contraction joint, ठीक है। कंस्ट्रक्शन जॉइंट को हम वहीं पे प्रोवाइड करते हैं जहाँ पे हमें एक्सपेंशन जॉइंट या फिर कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट को प्रोवाइड कर होता है, ओके।
देखिए अगर जो हमारा कंस्ट्रक्शन जॉइंट है वो लोकेट होता है किसी भी एक्सपेंशन जॉइंट के पास में, ठीक है, तो वहाँ पे हम कंस्ट्रक्शन जॉइंट ना बनाते हैं, वहाँ पे हम एक्सपेंशन जॉइंट को ही बना देते हैं, ठीक है। Regular expansion joint is only constructed, ठीक है। अगर वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट मिलता है तो हम कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट को यूज़ कर सकते हैं डोवल बार के साथ, ठीक है। ये देखिए हमारा dowelled construction bar, dowel construction joint, ये कंस्ट्रक्शन जॉइंट, एक स्लैब है ये हमारी इधर, एक स्लैब इधर और बीच में डोवल बार है, ये हमारा कंस्ट्रक्शन जॉइंट, ओके। अब आता है लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स। ये हमने अभी डिस्कस किया था, ये रोड की लेंथ के अकॉर्डिंग जो पैरेलल चलता है वो होता है हमारा लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट, ठीक है। इसमें जो बार्स प्रोवाइड किए जाते हैं उनको बोलते हैं टाई बार, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स हम कब प्रोवाइड करते हैं? जब हमारे रोड की विड्थ 4.5 मीटर से ज़्यादा होती है, ठीक है। उसको हम बट जॉइंट या फिर butt joint with dowel bar के साथ हम यूज़ कर सकते हैं। Tongued and grooved joints are also used as longitudinal joint, यहाँ पे हम दोनों का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Tie bars are longitudinal joints are provided to hold the adjacent slab together. दोनों स्लैब को, इस स्लैब को और इस स्लैब को एक साथ रखने के लिए वहाँ पे टाई बार का हम यूज़ करते हैं। The length and spacing, tie bar की लेंथ कितनी होती है? 1.05 मीटर और उसके बीच में स्पेसिंग कितनी होती है? 0.60 metre, centre to centre distance respectively, ठीक है। ये थे डायमेंशन टाई बार के। अब आता है joint filler and sealer, ठीक है। जॉइंट फिलर और सीलर का काम क्या होता है? जो जॉइंट्स होते हैं उनको फिल करना और उसके ऊपर उनको सील करना बहुत ही ज़रूरी होता है। क्यों? क्यों? क्योंकि देखिए, the continuity of the concrete pavement is broken at the place of joint. Joint के प्लेस पे ही उसकी कंटिन्यूटी को ब्रेक किया जाता है और वहाँ से पानी इनफिल्ट्रेट ना कर पाए, कोई भी जो स्टोन है, ग्रिट है, वहाँ से ना निकले, तो वहाँ पे फिल किया जाता है फिलर को और उसको अच्छे से जॉइंट को सील किया जाता है, ठीक है। स्टोन ग्रिट को बाहर ना निकलने दे, पानी को इनफिल्ट्रेट ना करने दे। इनफिल्ट्रेट करेगा तो नीचे वो डैम्पनेस लेके आएगा और धीरे धीरे कंक्रीट को ख़राब करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। Joint gap is filled with compressible filler material, इसके अंदर कंप्रेसिबल फिलर मटेरियल को फिल किया जाता है और टॉप सरफेस को अच्छे से सील किया जाता है बाय यूजिंग ए sealer, ठीक है। Joint filler, joint filler possess of following property, उसके अंदर ये फॉलोइंग प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। फर्स्ट प्रॉपर्टी है ड्यूरेबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी अच्छी हो, कंप्रेसिबिलिटी हो और इलास्टिसिटी हो, ठीक है। ये देखिए जॉइंट फिलर, जॉइंट के बीच में हम एक फिलर मटेरियल को इंसर्ट करते हैं। ये स्लैब है, ये जब कॉन्ट्रैक्ट करती है, जब एक्सपेंड करती है तो उसके बीच में जो मटेरियल होगा वो अच्छे से इलास्टिक प्रॉपर्टी का होना चाहिए ताकि वो इसमें ज़्यादा डैमेज ना हो, ठीक है। It should be compressible and elastic because during summer the pavement expand and during the gap of the joint provided. At this time the filler is compressible, ठीक है। तो कंप्रेसिबल भी होना चाहिए और इलास्टिक भी होना चाहिए ताकि इसमें जो गैप है वो अच्छे से इसको ऑक्यूपाई कर सके। कोर्क और cork bound bitumen, impregnated fibre board और सॉफ्ट वुड, ये हम एज ए फिलर मटेरियल को यूज़ करते हैं, ठीक है। आईआरसी ने रिकमेंड किया है फिलर मटेरियल ऐसा होना चाहिए कि वो कंप्रेस हो सके 50% of the its original thickness, original thickness का वो 50% कंप्रेस हो सके और जब उस पर से लोड हट जाए तो वो 70% अपनी ओरिजिनल शेप को रिकवर कर सके, ठीक है। ये थे काम जॉइंट फिलर के। अब आते हैं joint sealer, जॉइंट को जो सील कर देता है, ठीक है। सील का काम क्या होता है, उसको ऊपर से बिल्कुल सील कर देना ताकि पानी उसके अंदर ना आ पाए। Joint sealer should possess of the following properties, durability होनी चाहिए उसमें, resistance to ingress of grit, ingress क्या होती है, जो भी उसमें एग्रीगेट होते हैं वो बाहर ना आए, ठीक है। Adhesion to cement concrete edges, cement concrete के जो एजिस हैं उसको अच्छे से चिपकाए रखे और एक्सटेंसिबिलिटी विदाउट फ्रैक्चर, और एक्सटेंड हो जाए विदाउट फ्रैक्चर के, उसमें एक्सटेंशन भी हो जो कि बिना फ्रैक्चर के हो। Types of sealing material, sealing material में क्या आता है, बिटुमिन, रबर, बिटुमिन कंपाउंड और एयर ब्लोन बिटुमिन, ठीक है। ये देखिए इस फिगर में आप देख सकते हैं इस जॉइंट को बिटुमिन से फिल किया जा रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पेमेंट सरफेस इसके ऊपर अच्छे से सील किया गया है। और ये है समर डेज में जब एक दूसरे की तरफ ये कंक्रीट स्लैब आती हैं तो ये मटेरियल बाहर की तरफ आ जाता है और जब सर्दी होती है ये श्रिंक करते हैं और जो फिलर मटेरियल है, sealer मटेरियल इसके अंदर की तरफ चला जाता है। ठीक है, तो ये थे joint sealer and joint filler. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस पर कमेंट करके, लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए ले सके, लेके आ सकूँ। Thank you for watching, have a good day.